हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है मेरे new ब्लॉग में। और दोस्तों अभी सुबह सुबह का टाइम है, क्योंकि इस टाइम तो सुबह सुबह ही बहुत ज़्यादा धूप हो जा रहा है। सो मैं भी नहा के आई और मैंने आज बाल वगैरह भी धुले हैं, थोड़ी घर की साफ़ सफाई भी की थी। सो हमारे यहाँ क्या होता है, बाल धुलने के बाद सिंदूर वगैरह लगा कर ही पूजा होता है और उसके बाद ही चाय पानी पीते हैं। ऐसे सूनी मांग नहीं रहती। तो आप लोगों के यहाँ कैसे होता है? मतलब मेरी सास जैसे बताती हैं हम वैसे ही करते हैं, जैसे बड़े लोग बताते हैं तो मैं वैसे ही सारी चीज़ें फॉलो करती हूँ। भले मैं इस ज़माने की हूँ बट मैं सारी चीज़ें वही फॉलो करती हूँ जो कि सही मायने में सही है। मैं ऐसे वैसी बातों पर विश्वास नहीं करती, अंधविश्वास पर जो रीति रिवाज परंपरा है उन चीज़ों पर विश्वास रखती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर पुराने लोग, बुज़ुर्ग लोग जो कहते हैं वो सही होगा। सो फ्रेंड, मैंने भी चाय वगैरह पी लिया है और मुझे खाना भी बनाना है, बट मैं आज खाना लेट बनाऊंगी क्योंकि मेरा प्रोग्राम कुछ और ही है। इस समय आम का सीज़न है तो आम का अचार, चटनी सब कोई बना ही रहा है। सो मैं भी आज, मेरे घर भी थोड़ा सा आम आए हैं कच्चे, सो उसकी मैं चटनी बनाऊंगी, बट उसको शेयर करूंगी आपके साथ। तो आम मेरे यहाँ रखा हुआ है और मैंने छील के उसे कद्दूकस किया है। सो कद्दूकस करने के बाद मैंने उसमें हरी मिर्च और लहसुन मिक्स किया है। उसके बाद मैंने हल्दी नमक मिलाकर उसको धूप में रखा है। सो ये सारा प्रोसेस मैं आपको दिखा भी सकती थी, बट ये सारा प्रोसेस मैं video बना नहीं पाई, सो इसीलिए मैं video बनाना ही भूल गई। इसीलिए मैं सब मुँह से बता रही हूँ आपको कि ऐसे ही आप समझ जाओ। सो सारी चीज़ों को मैंने कद्दूकस करके मिक्स करके हल्दी नमक करके सब धूप में रखा है। और अब मैं जा रही हूँ मसाले तैयार करने। मसालों को मैं भूजूँगी, उसके बाद उसको मिक्स करूँगी, डिब्बे में रखूँगी। वो सारा प्रोसेस मैं दिखाऊँगी क्योंकि वो सब अभी बाकी है। तो चलिए ब्लॉग पे बने रहिएगा और मैं अपनी चटनी भी शेयर करूँगी। ये ऐसी चटनी है जो साल भर 6 महीने भी ख़राब नहीं होती एंड आप पराठा, रोटी, खाना सबके साथ खा सकते हो। तो मेरे पिछले साल जब आम का सीज़न था ना, तो मैंने अचार, मुरब्बा, चटनी, ये सारी चीज़ों का video, स्पेशली video बनाकर मैंने डाला था। तो वो सब मेरे चैनल पर है। आप रेसिपी ब्लॉग प्लेलिस्ट खोलेंगे ना तो आपको सारी रेसिपी मिल जाएगी। बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी मैंने शेयर की है। सो फ्रेंड, तो मैंने सारी चीज़ें शेयर की है, बट इस सीज़न में मैं कुछ भी शेयर नहीं कर पाई क्योंकि इस समय मेरी कंडीशन थोड़ी अलग सी है। सो फ्रेंड, चलिए अभी मैं जा रही हूँ अचार की तैयारी करने और अचार मैं बनाने के बाद ही खाना बनाऊँगी। सो चलिए ब्लॉग पे बने रहिए। video अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा।
सो दोस्तों देखिए, मैंने धूप में अपना ले आई मैं, तो मैंने 1.5 किलो आम लिए थे जिसको मैंने कद्दूकस किया था। और मैंने करीब 100 ग्राम हरी मिर्च थी जो कि मैंने बीच से चीरा लगाकर कट करके इसमें मिक्स किया है। 100 ग्राम के लहसुन मैंने छील के इसमें मिलाए हैं, हल्दी नमक डाला है और सब चीज़ों को मिक्स करके धूप में करीब 2-3 घंटे के लिए मैंने रखा है ताकि जो इसमें पानी हो वो सूख जाए। सो हरी मिर्च में खट्टापन चला जाए और हरी मिर्च का तीखापन आम में मिक्स हो जाए, लहसुन भी इसमें अच्छी तरह से गल जाए। तो सब चीज़ों को धूप में करीब 3-4 घंटा दिखाना है। तो सुबह इस समय 6 बजे धूप हो जा रहा है तो मैं 9 बजे तक ऐसे ही रखती हूँ। और अब मैं आ गई मसाला भूनने के लिए। तो मैंने लिया है धनिया और लाल मिर्च, ये दोनों को भूनने में थोड़ा टाइम लगता है इसलिए मैं इसको पहले भून ले रही हूँ। तो हल्का सा मैं रोस्ट करूँगी और बहुत ज़्यादा इसमें मिर्चा मसाला नहीं डालना है, सिर्फ हल्दी मिर्चा ही हल्दी और नमक ही चटनी में बहुत पर्याप्त था, पर थोड़ा सा टेस्टी बनाने के लिए मैं मसाले भी ऐड कर रही हूँ। और अब मैं सौंफ, जीरा और लास्ट में थोड़ा सा अजवाइन डालूँगी, इन सबको भी भूनूंगी। तो पहले मैं जीरा और सौंफ को भूनूंगी, लास्ट में अजवाइन डालूंगी, क्योंकि अजवाइन बहुत बारीक होता है, जल्दी भुन जाता है, सो उसे लास्ट में डालना चाहिए। तो मैंने हल्का सा रोस्ट कर लिया है और इसके साथ मैं सरसों का तेल लूँगी आधा कटोरी और हींग लूँगी। तो सब चीज़ें मसाले मैं फटाफट भून लेती हूँ और इसके बाद मैं जा रही हूँ मिक्सी जार में इसको पीसने। तो फ्रेंड, मेरे मसाले जब तैयार हो जाएंगे ना तो मैं आपको पूरा प्रोसेस दिखाऊंगी कि किस तरह से मैंने चटनी में सब मिक्स किया है। हालांकि ये तो सबको पता रहता है कि ये मसाले चाहिए, वो मसाले चाहिए, पर फिर भी मैं शेयर कर रही हूँ। तो ये मेरे सारे मसाले ठंडे हो चुके हैं और मैंने अभी मिक्सी में इसको ग्राइंड कर लिया है। सो ये देखिए मेरा पेस्ट तैयार है। बट ये मसाले थोड़े ज़्यादा ही हैं, जितना ज़रूरत होगा उतना ही मैं डालूँगी। सो मैंने कैच का हींग लिया है, तो इसमें से मैं 4-5 चम्मच के करीब मसाले डालूँगी, क्योंकि ये चटनी मेरा धूप में मैंने 4 घंटे के लिए रखा था तो ये गल के बहुत थोड़ा सा हुआ है। सो ये देखिए मेरे लहसुन, हरी मिर्च और आम सब कुछ कितने अच्छे से गल चुके हैं, सारे पानी भी सूख गए हैं इसमें से। अच्छे से सुखाने का मतलब ये होता है कि ये अचार 6 महीने साल भर भी ये चटनी ख़राब नहीं होने वाली। सो मैंने देखिए मसाले डाले और हल्दी तो मैंने हल्दी नमक पहले ही इसमें डाला था, फिर भी थोड़ा सा अभी थोड़ा सा इसको चटक बनाने के लिए मैंने थोड़ा सा नमक और डाला, हींग डाला और ये मेरा सरसों का तेल है।
के बतुआए हमार।
सब चीज़ों को डाल के मैं अच्छे से करूँगी मिक्स और मिक्स करके मैं इसे धूप में 1 घंटा 1.5 घंटा के लिए रख दूँगी। धूप में रखने का ये रीज़न ये है कि सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएगी और ये चटनी और भी अच्छे से गल जाएगी। मतलब ये एक दिन में बनने वाली चटनी है। तो मैं सुबह से इसमें लगी हूँ और मेरा 12 बजे तक ये चटनी पूरा रेडी है। मतलब आप खा सकते हो, खाना से दोपहर के खाने में खा सकते हो अगर आपने सुबह में इसको कसा है तो चटनी को।
सो ये देखिए मेरा सब कुछ अच्छे से मिल गया और इसे और भी अच्छे से मिक्स हो जाए इसलिए मैं इसे धूप में रखूँगी। तो ऐसे ही थाली में करके मैं 2 घंटे के लिए धूप में रखूँगी। उसके बाद मैं इसे डिब्बे में डाल के रख दूँगी। इसे कुछ नहीं करना है, बस खाना है। शाम को ये तैयार है, आप शाम से ही खा सकते हैं, सुबह में बनाए हैं तो। मुझे थोड़े कम लग रहे थे मसाले तो मैंने और भी डाला और मेरा इतना मसाला बच भी गया। मतलब इसमें बहुत ज़्यादा मसाले नहीं लगते हैं और ये हेल्दी भी है क्योंकि हरी मिर्च वैसे भी नुकसान नहीं करता और लहसुन तो गैस वैस ख़त्म करता है। तो देखिए मेरा ये 2 घंटे मैंने धूप में रखा था और अच्छे से मेरा रेडी हो गया है। अब मैं इसे डिब्बे में डाल के रख दूँगी। तो मैंने डिब्बे में रख दिया। डिब्बे में डिब्बा अच्छे से साफ़ होना चाहिए और उसमें पहले ऑयल लगा दो तो फिर चटनी को रखा जाता है। तो मैंने डिब्बे में अच्छे से ऑयल और मसाले लगा दिए थे, फिर मैं इसमें डाल रही हूँ ताकि ये ख़राब ना हो। और मैं ये डिब्बा जो है ना पूरा दिन भर ऐसे बाहर रहने दूँगी धूप में। शाम को अच्छे से घर में रख दीजिए। उसके बाद आप 6 महीना साल भर भी रहे तो ये ख़राब नहीं होता। ये ऐसे की ऐसे ही चटनी एकदम फ्रेश और ताज़ी लगेगी आपको। तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और यम्मी होता है। पराठा रोटी किसी के साथ भी आप खा सकते हो। मुझे ये बहुत अच्छा लगता है और मैंने इसे अपने लिए बनाया है क्योंकि मुझे हेल्दी डाइट ही लेना है। तो मैं ऐसे ही सारे अचार खाऊंगी जो जो बहुत ज़्यादा ना नुकसान करे। सो ये देखिए मेरे मसाले तैयार। इसके अलावा मैं कुछ और भी बनाने जा रही हूँ जो कि आप video पूरा देखेंगे तब जान पाएंगे। सो चलिए मेरा अचार का। हेलो एवरीवन, तो दोस्तों मैं अभी आज चटनी अचार के साथ आज कचरी भी बनाने वाली हूँ। कचरी में समझते हैं आप जो कुरकुरा होता है, मतलब चाय के साथ खाया जाता है, ये snek के तरह होता है, नाश्ता होता है। सो ये चावल से बनता है। जिस तरह आप खिचड़ी बनाते हो ना, सिंपल वही चीज़ है, बट इसमें कुछ नहीं पड़ता, सिर्फ चावल रहता है, अजवाइन नमक होता है। और मैं इसका भी video डाली हूँ चैनल पे, आप ज़रूर जाकर देखिएगा। अभी आपको 1 ईयर पीछे जाना पड़ेगा मेरे रेसिपी ब्लॉग में। सो मैं ये भी बना रही हूँ क्योंकि अभी मेरा प्रेगनेंसी टाइम 7 मंथ चल रहा है, तो अभी मैं सारे काम कर ले रही हूँ। जब मेरा 9 महीना स्टार्ट होगा या डिलीवरी हो जाएगी तो छोटा बेबी होगा, फिर मैं ये सारे काम नहीं कर पाऊँगी। इसलिए मैं सोच रही हूँ थोड़ा बहुत कुछ बना के रख लूँ ताकि डिलीवरी के बाद खाने में मुझे आराम हो और तो अच्छा रहता है। twinkle को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। सो मैं सोच रही थी कि आज जब आम का चटनी बना ही रही हूँ तो मैं कचरी भी बना लूँ। सो यहाँ देखो पेड़ के नीचे कितना छाया है, यहाँ बहुत अच्छी छाया है, हवा भी चल रही है। तो मैं इसके नीचे बैठ के खाट पे बना रही हूँ। बहुत ईजिली चेयर लगा के आराम से, मुझे कोई प्रेगनेंसी में दिक्कत भी नहीं हो रही है क्योंकि मैं चेयर पे आराम से छाँव में बना रही हूँ। और जब ये पूरा बन के तैयार हो जाएगा तो मैं इसे धूप में कर दूँगी, मतलब माँ जी हमारी सासू माँ धूप में कर देंगी, बट बना मैं ही रही हूँ क्योंकि मैं ये सारे काम घर के मैं ही करती हूँ। तो मैंने इतना सारा बनाया है और देखो सो ये देखिए, मैंने टाटा नमक का जो पैकेट होता है उसको लिया है और इसमें भरा है अपना चावल। और सो मैं ऐसे गोल गोल बना रही हूँ। जब ये तेल में तला जाएगा तो ये काफ़ी बड़ा होता है, मतलब 4 snek आप रख दो तो एक प्लेट भर जाएगा चाय से। सो ये देखो गोल गोल बना रही हूँ मैं, गोल गोल दिखने में बहुत सुंदर लग रहा है। इसमें सिर्फ कुटी हुई लाल मिर्च, अजवाइन, नमक पड़ा हुआ है, इसलिए इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा होगा, थोड़ा सा तीखा होगा। अजवाइन से क्या होता है ना कि नुक्स, आप तेल में जब कोई भी चीज़ खाते हो तो आपको गैस एसिडिटी से दिक्कत होती है, तो अजवाइन का जो फ्लेवर होता है वो स्वादिष्ट भी होता है और आपके पेट के लिए भी नुकसान नहीं करेगा। फिर अब आप ये कचरी कितना भी खा लो ना, नुकसान नहीं करता है। तो बहुत सारे रीज़न होते हैं, हर चीज़ का कुछ ना कुछ रीज़न होता है। सो ये देखिए, ये जिस तरह से पास्ता होता है उस तरह से जब तेल में तलने पे खूब बड़ा बड़ा और लंबा लंबा होगा, जो चाय के साथ कट करके खाने में बड़ा ही मज़ा आता है। twinkle हमेशा पास्ता मांगती है तो उसको तल के मैं दूंगी तो ये पास्ता को नहीं मांगेगी, <laughs> इसी को समझेगी। ये लंबा लंबा और ये गोल गोल मैंने 2 तरह का बनाया है। सो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। ये पूरे दिन इस टाइम बहुत तेज़ धूप हो रही है तो एक दिन में ही सूख जाएगा, पर होली के टाइम पे हम लोग बनाते हैं जब तो 2 दिन लग जाता है सूखने में। सो अभी ये खाट हम वहाँ देखो, वहाँ धूप है, वहाँ कर देंगे। और अभी बनाने के नाते यहाँ पे छाँव में रखे हैं। सो आज मैंने आम की चटनी और ये कुरकुरा दोनों बनाया है। आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर बताइएगा। और आज मैं सारे काम निपटा के खाना दोपहर में बनाऊंगी, इसलिए मैंने सोचा सुबह का टाइम अच्छा होता है, ठंडा मौसम होता है, बना लूँगी। तो आज मैं इजली इजली काम कर रही हूँ, मैं आराम से चेयर पे बैठी हूँ, ये देखो, तो कोई दिक्कत नहीं है।
सो दोस्तों मेरा कचरी भी बन चुका, धूप में पड़ा हुआ है, पूरा सूख जा रहा है। अचार का डब्बा भी धूप में है, मतलब शाम तक मेरा दोनों रेडी हो जाएगा। और इधर मैं जा रही हूँ खाने की तैयारी करने, पर मैंने देखा कि twinkle बड़े मगन से पढ़ रही है। सो twinkle अभी अक्षर बनाना सीख रही है, तो देखिए सारे अक्षरों को बना ले रही है, ए से ए टू जेड पूरा लिख ले रही है। अभी स्कूल भी नहीं जा रही है और इतना अच्छे से सब कुछ उसको लिखने आ गया। सो मेरी twinkle बहुत ही ज़्यादा होशियार और टैलेंटेड है, एक बार उसे कुछ भी समझा दो बहुत जल्दी समझ जाती है। सो मैं I am so lucky कि मुझे ऐसी बेटी मिली है। बस आप लोग अपना आशीर्वाद दीजिए उसको। OPQR, R कितना सुंदर बना रही है twinkle, ये देखो, वाह। इतना आर कठिन होता है ना, अभी फर्स्ट टाइम लिखना स्टार्ट की है, फिर उस हिसाब से पूरा जेड तक लिख ले रही है twinkle. वाह twinkle देखो, वाह, are for red. ये ओ है, पी है, क्यू है और ये आर. इस और एक पेज में ए से लेके एन तक लिख चुकी है, दूसरे पेज में लिख रही है twinkle. गुड बेटा, मेरा बच्चा, मेरा सोना। मैंने कोई हेल्प नहीं कर रही, बस मैं देख रही हूँ थोड़ा सा किसे।
अब क्या?
अब बनाओ, आर बना चुकी, यस फार शिप बनाओ, यस फार शिप बनाओ twinkle.
अब
इसको बनाना पहले, एस फार शिप।
इसको बना लेती हूँ।
टाइगर,
हाँ, टाइगर पर किताब है तो देखो ना यहाँ पर।
हाँ सही है। और are for red भी तो बनाई हो सब। अरे वाह, पी फॉर पैरट बनाई हो, Q for queen, O for orange. ठीक है चलो बनाओ। अब यू,
पहले ये बना, ये हमारा।
हाँ बनाओ बनाओ, हाँ बनाओ। अब You for umbrella बनाओ, चलो। सो फ्रेंड देखिए मैंने मेरा अचार तैयार हो गया है और मैंने धूप में भी रख दिया है। और गर्मी बहुत ज़्यादा हो रही है इस टाइम। अगर अचार वगैरह आपको बनाना है, चिप्स वगैरह बनाना है, कुछ भी बनाना है तो आप सुबह 7 बजे तक बना लीजिए, क्योंकि धूप बहुत तेज़ हो रही है। सो मैंने इसीलिए नीचे ही बनाकर ऐसे फिर रख दिया था कुर्सी पे करके। सो मेरा अचार चटनी रेडी है। और आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। आपके घर मतलब ऐसे बनता है कि नहीं ये भी ज़रूर बताइएगा। सो दोस्तों live में मुझे कुछ खास सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है। मेरा डेली रात को 8 से 10 live होता है, इसलिए मैं अब live कम ही आऊँगी। मैं video पर ही अपने फोकस करूँगी, क्योंकि video मेरा किसी भी तरह अपलोड भी हो जाता है और लोग देख भी रहे हैं। सो मैं video आप ज़रूर वॉच कीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले video ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।